तो यहाँ सबसे पहले मैं ले लूँगी दो चम्मच मूंग की दाल और इसी के साथ साथ दो चम्मच Kangni यानी कि foxtail millet. इसमें पानी डाल के इसे कम से कम दो से तीन बार आपको बहुत अच्छे से धो लेना है ताकि दाल और Kangni बिल्कुल साफ़ हो जाएं और सारा उसमें से गंदगी अच्छे से निकल जाए। ये एक बहुत ही होलसम मील अपने आप में तैयार होता है। Kangni बहुत ही हेल्दी है बेबी के लिए। तो यहाँ मैंने सारा पानी निकाल दिया है और अब ये दाल और Kangni तैयार है, इसे हम अलग रख लेंगे। अब यहाँ एक कुकर में मैंने थोड़ा सा देसी घी लिया है। इसको गरम करके इसमें मैं डालूँगी एक चुटकी हींग और थोड़ा सा जीरा। जीरा और हींग हल्का सा हमारा चटक गया है अच्छे से। और अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी गाजर कटी हुई। आप चाहें तो अपनी पसंद से इसमें आलू, बीन्स ये सब भी डाल सकते हैं। इसे थोड़ा सा चला लेंगे एक मिनट के लिए। उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी दाल और Kangni जो हमने धो के रखी थी। ये देखिए अच्छे से बर्तन में से सारा का सारा लेके आप डाल दें। उसके बाद इसे एक मिनट तक हमें अच्छे से चलाना है। बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक मिनट तक अच्छे से चलाना है। चलाने के बाद इसमें आधा कप मैं डालूँगी पानी और इसी के साथ साथ इसमें जाएगी एक चुटकी हल्दी और एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर। आपका बच्चा अगर बड़ा है तो आप अपने हिसाब से नमक भी डाल सकते हैं। इसको मैं चार से पाँच सीटी लगाऊंगी मीडियम फ्लेम पर। और उसके बाद मैंने कुकर को ठंडा कर लिया। ठंडा करने के बाद आइए देखते हैं ये खिचड़ी कैसी बनी है। तो ये देखिए, ये खिचड़ी बनकर तैयार है हमारी और ये बिल्कुल परफेक्ट बनी है। ये ना ज़्यादा पतली है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी है। तो ये आप डायरेक्टली भी बच्चे को दे सकते हैं और अगर आपका बच्चा थोड़ा मैश्ड खाना खाता है तो आप इसको हाथ से मैश करके भी बच्चे को दे सकते हैं। अगर आपका बच्चा छोटा है और बिल्कुल प्यूरी खाता है तो ये प्यूरी भी हो सकती है, पर आप सिंपल हाथ से मैश करके भी दे सकते हैं बच्चे को। ये बहुत ही सॉफ्ट और अच्छी नर्म खिचड़ी बनती है। तो ये खिचड़ी हमारी तैयार है। आप अपने बच्चे को ज़रूर खिलाइए और मुझे बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी।